गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी अच्छे और अपनी पढ़ाई भी अच्छे से कर रहे हैं। आज मैं आपको करा रही हूँ आपकी मैथमेटिक्स वर्कशीट नंबर 121। इसमें आप क्या पढ़ेंगे? इसमें आप explain the meaning of division fact by equal grouping और शेयरिंग। इसमें हम डिवीज़न पढ़ेंगे जिसे हम ग्रुपिंग और शेयरिंग के माध्यम से पढ़ेंगे। तो वर्कशीट शुरू करने से पहले आपको आज का डेट जो कि है थर्टी नवंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी वन, आपकी class third A B C D, आपका नाम और आपकी टीचर का नाम लिखना और फिर आपको ये वर्कशीट शुरू कर देनी है। तो आइए शुरू करते हैं आपकी वर्कशीट नंबर 121। पहला है चित्र पहेली। दिए गए चित्रों को एक जैसा बनाने की कोशिश की गई थी, परंतु बनाते समय चित्र दो में कुछ गलतियां हो गई हैं। आप किन्हीं दो गलतियों को ढूंढकर, चार गलतियों को ढूंढकर अपने अध्यापक या अध्यापिका के साथ साझा कीजिए। तो देखिए इसमें क्या क्या गलतियां हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पर धुआं नहीं है, यहाँ पर धुआं है, तो ये धुआं नहीं है, ठीक है, धुआं अलग है। आगे देखिए ये फूल का डिज़ाइन, ये अलग है, फूल अलग है। उसके बाद देखिए ये जो पहिया है, यहाँ पर गोला नहीं है तो पहिया भी अलग है। और देखिए यहाँ पर ये एक्स्ट्रा बना हुआ है, ये जो हैंडल सा है या कुछ भी कहो इसे, ये हुक नहीं है, यानी कि हम कह सकते हैं हुक अलग है। तो इसमें हमने कितनी कमियां बता दी थी, एक धुआं, पहिया, ये आपका फूल अलग था, और देखिए खिड़की भी अलग है, ठीक है, खिड़की अलग है। तो ये आपकी चार जो चित्र दो में गलतियां हैं वो आपको समझ आ गई हैं। अब आगे देखते हैं, आओ बा, बांट कर खाएं, क्योंकि हमें पहले ही बताया गया कि आज हम इसमें क्या पढ़ेंगे, शेयरिंग और ग्रुपिंग के थ्रू डिवीज़न पढ़ेंगे। तो बांटने का मतलब ही होता है शेयर करना, है ना। सौम्या, रचिता और अनीशा तीनों बहनें हैं। घर में खाने की जो भी चीज़ें आती आती हैं वे तीनों आपस में बांट कर खाती हैं। एक दिन उनकी मम्मी बाजार से चटपटी गोलियों का एक पैकेट लाई। खाने से पहले तीनों बहनों ने चटपटी गोलियां गिनी और आपस में बराबर बांट ली। पैकेट में बारह चटपटी गोलियां थीं। हर एक को कितनी गोली मिली होगी? तो देखिए बारह जब गोलियां थीं तो हर एक को कितनी गोली मिली होंगी, इसका हम अगर सीधा सीधा करना चाहें तो भी कर सकते हैं, पर मैं आपको समझा देती हूँ। जैसे मान लीजिए यहाँ पर ये बारह गोलियाँ हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, और ये तीन बहनें हैं, तो हम एक एक गोली पहले सबको दे देते हैं, एक गोली, एक गोली और एक गोली। तो हमारी ये तीन गोलियां कम हो गई। अब देते हैं दूसरी गोली, दूसरी गोली और फिर गोली, तो ये गोली भी हमारी कम हो गई। अब देते हैं तीसरी गोली, तीसरी गोली, सॉरी ये इससे देनी थी ना, हाँ ये वाली गोली इसे दे दी हमने, ठीक है? तो हमारी ये तीन गोलियाँ कम हो गई। उसके बाद एक गोली और इधर दी, फिर इन्हें दी और इसे दी तीन गोली, फिर एक गोली, दूसरी गोली और तीसरी गोली। अब आप गिनो तीनों के पास कितनी कितनी गोलियाँ हैं। देखिए, one two three four, one two three four, one two three four, कितनी गोलियाँ हो गई? चार गोलियाँ। तो हर किसी को कितनी कितनी गोलियाँ मिली हैं? चार चार गोलियाँ मिली हैं। कितनी कितनी? जस्ट वेट, चार चार गोलियाँ मिली हैं, ठीक है। एक ऑडियो मैसेज की सहायता से अपने शिक्षक या शिक्षिका को बताइए कि तीनों ने गोलियाँ आपस में बराबर कैसे बांटी होंगी, ठीक है। ये आप अपने आप बता सकते हैं। अब आगे देखिए, एक दिन रचिता के बगीचे में चार जामुन दस जामुन ले एक दिन रचिता बगीचे से दस जामुन लेकर आई। सौम्या ने थोड़ी देर पहले ही नाश्ता किया था, इसलिए उसने खाने से मना कर दिया। जामुन ज़्यादा पके हुए थे और रखने से वे ख़राब हो जाते, इसलिए रचिता और अनीशा ने जामुन बराबर में आपस बांट ली, आपस में बांट लिए। तो कितने जामुन हैं? टोटल जामुन है हमारे पास दस। और क्योंकि एक बहन ने खाने से मना कर दिया तो दो बहनें बची, तो दो बहनों में दस दस जामुन कैसे बटेंगे? देखिए, सबसे पहले हम एक जामुन इधर दे देते हैं और ये वाला जामुन इधर दे देते हैं, ये जामुन का ग्रुप ख़त्म। फिर ये जामुन इधर, ये वाला जामुन ये ख़त्म, एक जामुन, दूसरा जामुन, ये जामुन का ग्रुप ख़त्म, यहाँ पर एक जामुन और यहाँ पर एक जामुन, ये वाला भी ख़त्म, यहाँ पर एक जामुन और यहाँ पर भी एक जामुन, तो हमारा ये ग्रुप भी ख़त्म। तो दोनों के पास कितने कितने जामुन आए? एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच। कितने कितने जामुन मिले? दोनों को पाँच पाँच जामुन मिले। गोलियाँ कितनी कितनी मिली थी तीनों को? चार चार, और जामुन कितने कितने मिले? पाँच पाँच। अब ये ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि जो एक बहन थी उसके हिस्से के जामुन भी इन दो को मिल गए, ठीक है। अब आगे देखते हैं, क्या सभी दस जामुन बराबर बट गए होंगे या कुछ जामुन बच गए होंगे? ये बराबर बट गए, हमने देखा ना पाँच पाँच दोनों को मिल गए, बराबर बटे, ठीक है। अब आगे देखते हैं क्या किया कहा गया। क्या आप नीचे दी गई चीज़ों को बच्चों में बराबर बांटेंगे? बिल्कुल। पहला है चीज़ें और कुल बच्चे, हर एक को कितने मिले? पाँच लड्डू पाँच बच्चों को देने तो हर किसी को एक एक मिलेगा, एक, ठीक है। आठ टॉफ़ियाँ चार बच्चों में देनी है तो कैसे दी जाएंगी? हम दो दो के अगर ग्रुप बना देते हैं तो चार ग्रुप बन जाएंगे, यानी कि हर बच्चों को कितनी कितनी मिली? दो दो मिली। छः चॉकलेट दो दो बच्चों में दी जाएँ तो छः को हम दो से अगर छः को अगर हम दो लोगों में बांटेंगे तो एक दो तीन चार पाँच और छः, और तो एक बच्चे को कितनी मिली? तीन मिली। अगर मैं बारह बेर तीन बच्चों में बांटूंगी तो कैसे मिलेंगे? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह और बारह, तो एक बच्चे को कितने बेर मिले? एक दो तीन चार, चार बेर मिले, ठीक है।
इस तरीके से हमने ये इक्वल ग्रुपिंग और शेयरिंग का कॉन्सेप्ट सीखा है। ठीक है तो पेरेंट्स आपको क्या करना है, जामुन एक औषधीय पौधों वाला फल है। बच्चों को जामुन के फ़ायदों के बारे में बताइए। ठीक है, जामुन का सबसे बड़ा फ़ायदा क्या है कि जामुन का जो, जामुन और जामुन की गुठली जो कि जिसे शुगर की प्रॉब्लम होती है, यानी कि जिसे डायबिटीज़ की प्रॉब्लम होती है, वो खाते हैं तो वो कंट्रोल में रहती है। इसी तरीके से और फ़ायदे जो आपको पता है वो आप अपने बच्चों के साथ शेयर कीजिए। तो उम्मीद है आपको ये वर्कशीट समझ आई होगी। अगर समझ आई तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।